तल्वार दंबत्ती को बरी कराने वाले बकील लड़ेंगे राम रहीम का केस जी हाँ, सिरसर डेरा सच्चा सोधा का पिर्मुख राम रहीम जो सुनर्या जेल में 276 मामले में 20 साल की सजा भुगत रहा है जिसने जेल से बाहर निकलने के लिए अपना बकील बदल लिया है मिली जानकारी के मुताविक राम रहीम का केस बो बकील लड़ेंगे जिन्होंने आरुसी हत्यकान में तल्वार दंबत्ती को बरी करवाया था तलवार दमपत्ति को बरी करवाने बाले बकीर लड़ेंगे केस रामरहिम के बकीलो की फोज में अब तनवीर एहमत का नाम भी सामिल हो गया है हलांकि रामरहिम की ये रड़निती कितनी कारगार साभित होगी ये कहना मुश्किल होगा क्योंकि तन्वीर एहमत का मानना है कि आरुसी हैमराज मर्डर केस और राम रहीम के खिलाब चल रहे केसों में बहुत फर्क है बकील तन्वीर एहमत ने तलवार दमपत्ती को करवाया था बरी बता दें कि पिछले साल इलाबाद हाई कोट से डाक्टर राजिस तलवार और नुप्र तलवार गो 2008 में आरुसी और नोकर हिमराज की हत्या के मामले में बरी कर दिया गया था और बरी करवाने में बकील तन्वीर एहमत की एहम भूमिका थी सादवी योन सोसर केस में 20 साल की सजा काट रहे राम रहीम ने अब तन्वीर एहमत को अपना बकील बनाया है तन्वीर एहमत राम रहीम पर चल रहे तमाम केसों की पैरवी करेंगे